फिर दया, सभी भूतों में दया का भाव। पंच तत्वों से बना यह संसार है। ये वायु भी शुद्ध हो, ये अग्नि भी शुद्ध हो, सब अपना अपना काम कर रहे हैं ना। पृथ्वी लोग है, भूमि को मैं दूषित ना करूँ, जल को दूषित ना करूँ। फिर भूत जितने भी ये संसार में आत्माएँ हैं, जैसे मनुष्य रूपी आत्मा है, अन्य जीव चौरासी करोड़ योनियों की बात की गई है उन जीवों के लिए, तो उनके प्रति भी दया का भाव मेरे अंदर हो। एक चींटी से लेकर एक हाथी पर्यंत जितने भी जानवर हैं उनके प्रति दया का भाव। दया नहीं है, क्षमा करने का भाव नहीं है, तो दया का भाव नहीं होगा, माफ करने का भाव नहीं होगा, और अंदर से करुणा, दया, वात्सल्य, प्रेम वो अगर स्फुटित हो नहीं रहा है तो कैसे हम सेवा कर सकते हैं, कैसे हम निष्कामता जीवन में ला सकते हैं, कैसे हम उस परमेश्वर द्वारा, उस परमपिता परमेश्वर द्वारा बताए गए सिद्धांतों का पालन कर सकते हैं। तो अहिंसा, सत्यम, अक्रोध, त्याग, शांति, अपैशुनम, दया, भूतेषु लोलुप्तम। सभी जितने भी भूत है, भूतों के लिए पंच तत्वों से बनाया हुआ संसार है, और साथ ही साथ जितने प्राणी हैं उनके प्रति दया का भाव। ये दया जो है वैयक्तिक दया के लिए कहा गया है, जो सामूहिक, मतलब अगर दया किसके प्रति, जो व्यक्तिगत, लेकिन सामाजिक जैसे आप युद्ध तो लड़ने पड़ेंगे, सामाजिक युद्धों में तो समाहित होने पड़ेगा। महाभारत का युद्ध हो रहा है तो वहां कौरवों पर दया की बात नहीं कही है, वहां तो उसको भगवान श्री कृष्ण क्लैब्यम मा समगम पार्थ नैतृत्व पद्धति शूद्रम हृदय दौर्बल्यम त्वाक्तो उत्तिष्ठ परम तप कह दिया भगवान ने। भी तो उठ, इस नपुंसकता की बात को छोड़, वहां वो सामूहिक, क्योंकि वहां से वो लोग जो है जो सामूहिक अहित कर रहे हैं इस संसार का, इसलिए वहां का रोल अलग हो जाता है। तो ऐसी दया जो इस संसार के लिए, इस भूतों जो पंचभूत है और ये पूरे प्राणी जाति के लिए, इस प्रकृति के संविधान के लिए जो भगवान ने यह संविधान बनाया है, जिसको आज की डेट में कहते हैं कि सांसारिक लौकिक भाषा में कह देते हैं कि ये जो है ये ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ये कारण क्या है? ये उसी का कारण है, ये दया का भाव नहीं होना, प्राणियों में दया का भाव नहीं होना। आज के युग में जैसे कोरोना वायरस आया है, ये क्या कारण है? ये उसी का परिणाम है, दया का भाव नहीं होना। अगर वैदिक सिद्धांतों के अनुसार संसार चलता, हमारी जो विश्व की प्राचीनतम, विश्व की प्राचीनतम संस्कृति, ये वैदिक संस्कृति है, इसके जो प्रावधान हैं, इसके जो वैज्ञानिक नियम हैं, ये जो हमारे ऋषि मुनियों के त्याग के बल पर, समर्पण के बल पर जो उन्होंने पुरुषार्थ किया, उसको मानने वाली यह दुनिया होती, चाइना ने इसको माना होता तो ये स्थिति नहीं आती। उनके पापों का दंड ये करोड़ों लोग आज नहीं करते इस कोरोना वायरस के रूप में। तो ये जहां पर विज्ञान खत्म होता है वहां हमारे ऋषियों की दृष्टि खुलती है।
जहाँ संसार का बुद्धि का स्तर, सोचने का स्तर समाप्त तो हो जाता है, वहाँ हमारे ऋषियों का जो ज्ञान शुरू होता है। आप सोचिए कितनी गूढ़ता है, कितना, कितने मूल में जाकर उस रचयिता के इस जो दृश्य ये पृथ्वी लोक है, इसके मूल में जाकर हमारे ऋषियों ने ये विचार लिखे होंगे। ऐसे केवल ये कोई शास्त्र लिखना मतलब ये एक मतलब उपन्यास नहीं है, ये जो है उनके जीवन के जो अन्वेषण है, जो साइंटिफिक तरीके से उन्होंने जीवन को जिया और उससे जो त्यागपूर्वक जो उन्होंने ध्यान किया, योग किया, जप किया, उसके द्वारा जो एनर्जी, जो कॉस्मिक एनर्जी उन्होंने प्राप्त की है, उसका परिणाम है ये विचार उत्पन्न होना। तो मैंने कहा जहां साइंस समाप्त होता है वहां तो भगवान का और हमारे ऋषियों का ज्ञान उत्पन्न होता है। तो अहिंसा सत्यम अक्रो।